दिपावली के लिए इतना सौप्ट और मुलाया मुँ में घुल जाने वाला वो भी बीना घी तेल के तो ऐसा ही कुछ मिठाई आप सभी के लिए मैं लेके आई हूँ ससिस तड़का किचन में ये रेसिपी इतनी यूनीक है कि आप देखते ही मेरी गारेंटी कि तुरंद बनाएंगे और इसे बनाना बहद आसान है और खाने में स्वादिष्ट तो इतना कि आप खाते ही राजाओगे तो चलिए देर किस बात की आज की रेसिपी सुरू करते हैं रेसिपी सुरू करने से पहले हम सामगरी देख लेते हैं यहाँ पर एक कप मैंने लिया है सूजी सूजी अगर आपके पास बारिक वाला है तो वहीं मैं सजेस्ट करूंगी कि लीजेगा अगर मोटी वाली है तो उसे ग्रैंडर में आप पांच-छे सेकेंड के लिए चला लिजे ग्रैंडर में डाल करके तो वह बारिक हो जाएगा और एक कप सूजी लिया है तो यहाँ पर वन थाट कप के जितना मैंने डेसिटेटेट कोकोनट लिया है यानि कोकोनट का पाउडर लिया है आप ताजे नारियल का इस्तमाल करना चाहते हैं तो उसे भी पीस करके डाल सकते हैं हाप कप पिसी हुई चीनी ले लिया है और डेर्ड कप मैंने नौर्मल घर का दूद लिया है दूद कच्चा हो उबला हुआ हो कोई साब ही हो रूम टंपरिचर पर हो यानि फ्रीच का रखा हुआ दूद नहीं लेना है तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहां पर एक बरतन ले लिया है बरतन में सभी चीजों को हम डाल लेंगे तो चीनी का पाउडर भी अब डाल देना है तो एक दो चमच में चीनी का पाउडर बचा दूँगी क्योंकि बाद में हमें इसमें थोड़ी सी पतली चासनी भी डालनी है तो उसी यानि चीनी का पाउडर कम डालिएगा तो कहने का मतलब की मीठा आप कम या ज़ादा आपने हिसाब से रख सकते हैं तो देखिए मैं एक चीज डालना इसमें भूल गई थी आप मत भूलेगा इसे स्टार्टिंग में ही डाल करके अच्छे से मिक्स कर लिजेगा बेकिंग पा इसमें बेकिंग पाउडर डाल दिया है उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके दूद हमें डालना है तो एक कप के जितना देखिए दूद मैंने इस्तमाल कर लिया है और हाग कप के जितना दूद बच गया है तो दूद अब इससे ज़्यादा इसमें नहीं डालना है क्योंक डाल करके अच्छे से mix कर लूँगी तो देखे ये सूजी जो है दूद को absorb कर ली है तो अब इससे ज्यादा दूद इसमें नहीं डालना है यानि सिर्फ एक कप ही दूद लगा है क्योंकि इसकी consistency परफेक्ट है केक हम नहीं बना रहे हैं हम यहां पर मिठाई बना रहे हैं तो नहीं डालना है तो देखे जिस भी बरतन में आप इस मिठाई को बनाना चाते हैं वो ले लीजे और तेल से अच्छे से ग्रिस कर लीजे मेरे पास दो तरीके का बरतन है यहां पर एक इस तरीके का केक वाला टीन है तो इसमें ओयल ग्रिस करके मैं कुछ बैटर डाल दूँ अगर आप टीसू पेपर लगाना चाते हैं तो आप टीसू पेपर भी नीचे लगा करके बेग कर सकते हैं आवन में बेग करना चाते हैं तो 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए बेग कर लीजे तो दिखे दोनों चीजों में मैंने हाप कर के डाल दिया है बेटर को और equally कर लिया कढ़ाई मैंने पहले गरम होने के लिए रख दिया है तो दोनों तरफ मैंने कढ़ाई रख दिया है गरम होने के लिए और दोनों में चीजों को अन्हें च्छों आँपल दिया है Teakiν मीडियम फ्लेम पर 25 मिनट के लिए इसे पका लेना है तो देखिए आप दोनों को मैंने कभर कर दिया है गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है चलिए अब इसको पकने देते हैं यानि पकने तक का इंतजार करते हैं तो देखिए 25 मिनट हो गया है तो धक्कन हटा करके मैंने चेक क तो नाइव क्लीन बिल्कुन निकला है यानि दोनों पक गया है तो जब आप आवन में पकाएंगे तो यह दोनों साइट से ब्राउन होगा यानि उपर से भी और नीचे से भी और अगर इस तरीके से आप कढाई में बेक कर रहे हैं इसको तो यह उपर से थोड़ा सा ऐसे वा चमज के जितना चीनी लिया है और उसमें आधी कटोरी मैंने पानी डाल दिया है यानि वन थर्ट कप के जितना मैंने इसमें पानी डाला है और इसकी हमें एक पतली सी चासनी बना करके तयार कर लेनी है यानि मेरे कहने का मतलब कि यहां पतार वार कुछ नहीं देखना है ब अगर नहीं आप डालना चाहते हैं तो इससे इसकीप कर सकते हैं इससे आपके मिठाई का फ्लेवर और भी अच्छा आएगा और देखने में भी बहुत खुब सूरत लगेगा और कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि इससे आपने सिर्फ एक कप सूजी से बनाया है तो देखे जब यह हलका सा ठंडा हो गया है दोनों चीजे तो इसके उपसे चासनी हमें खुब अच्छे से डालना है ताकि यह चासनी अच्छे से अपने अंदर सोख कर ले तो इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा करके चासनी डालते जाएंगे थोड़ी दिर में यह अपने अंदर च चासनी को सोख कर ले, ऐसे ही थोड़ी थोड़ी देर पर खुब अच्छे से चासनी इसके उपर डालना है, पहली बार में जितना मैंने चासनी डाला था, वो अपने अंदर इसने सोख लिया है, तो चलिए दूसरी बार इसमें चासनी डाल देते हैं, यानि खुब अच्छे स चासनी के निफ़्ग के लगा सब रहाएं। अगर है तो आप लगा दीजिए इससे मिठाई का लुक और भी अच्छा लगेगा तो देखिए मैंने दोनों पर चांदी का वर्क लगा दिया है अब निसान लगा लेते हैं कैसे कट करना है तो मैं इसे चकोर सेफ में कट करूंगी जिस तरीके से बर्फी का सेफ होता है तो मैं निसान लगा लेती हूं चको से और इसे मैं कट कर लूँगी इस तरीके से पहले निसान लगा लीजिए उसी निसान के उपर से कट लगा दीजिए अच्छे से और काटने के अंदाज से ही आप सब लगा सकते हैं कि ये कितना सौट और मुलायम है मुँ में जाते ही घु वो इस तरीके से मिठाई बना सकते हैं और ये मिठाई सभी को पसंद आएगा जो घी तेल वाली मिठाई खाना पसंद करते हैं या नहीं पसंद करते हैं तो ये सभी के लिए मिठाई है आप एक बार इस तरीके से एक कप सूजी और दूद से और नारियल के बुरादे से आप मिठाई को बना करके देखिए आप यकीन नहीं मानोगे कि इतनी स्वादिष्ट ये मिठाई बन सकती है मिठाई को मैंने अपने काट लिया है और चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं ये मिठाई सभी के बजट में भी आने वाला है और खाने में तो लाजवाब है ही मिठाई को जिसको भी खिलाएंगे वो ना नहीं करेगा वो जरूर खाएगा इस मिठाई को और लिज्येस के ऊपर से बच्ची हुई चासनी कर्णू के इस ब़ुकूर भी डाल दी है और इसके ऊपर से जो के सर वाले डाल सकते हैं या फिर हल्दी का भी इस्तमाल कर सकते हैं और ये मिठाई बिल्कुल मार्केट जैसे लगेगी कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये दूध और सूजी से बनाया गया है तो आप इस तरीके से इस दिपावले पर इस मिठाई को बनाएए और सभी को खुस कर दीजे मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाए बाए और सभी को मेरे तरब से दिपावले की बहुत बहुत धेरोज सुफ कामना है बाए बाए जै महाकाल